वहीं madhya pradesh में ठंड की दस्तक शुरू हो गई है। madhya pradesh मौसम विभाग की माने तो रात में ओस गिरने का सिलसिला शुरू हो गया है। मौसम एक सप्ताह बाद और तेजी से बदलेगा। शुरुआत के साथ ही तापमान गिरने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। तापमान में लगातार गिरावट देखी जा रही है। लगातार दो दिन से तीन फीसदी की गिरावट देखी जा रही है। सामान्य तापमान 32 डिग्री जबकि रात का पारा 15 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने लगा है। अक्टूबर के अंत तक ठिठुरन और बढ़ेगी। तो ऐसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए भोपाल से हमारे सहयोगी संजय डोंगर दिवे जुड़ चुके हैं। संजय, अगर बात करें तो हमने देखा कि इस बार बारिश का दौर बहुत लंबा वक्त तक चला और अब हम देख रहे हैं कि दिवाली के बाद अब प्रदेश में ठंड जो है वो बढ़नी शुरू हो गई है।
अब बिल्कुल उधर देखा जाए तो जिस प्रकार से मौसम की बात कर ले तो मौसम ने जिस प्रकार से बरसात की बात करें तो बरसात ने पूरे madhya pradesh में हिला के रखा था, काफी बड़ी मात्रा में वर्षा हुई थी और प्लस काफी ये बताया जा रहा था 30 से 40 प्रतिशत प्लस में गया था। उसी के साथ अब ठंड की बात कर ले तो ठंड का जैसे ही दो दिन से हम देख रहे हैं, पहले हमने तीन दिन देखी थी गुलाबी ठंड थी, अब अब ठंड का मौसम अब बढ़ गया है और कल से ठंड काफी ज्यादा बढ़ गई है। और कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है कि जैसे मौसम वैज्ञानिक बता रहे हैं कि अभी ठंड का असर और ज्यादा बढ़ेगा, लेकिन पांच से सात दिन तक कहीं ना कहीं इस ठंड में लोगों को राहत जरूर है, लेकिन सात दिन बाद इसका और आ, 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 आगे बढ़ सकती है। मौसम वैज्ञानिक नरेंद्र जी हमारे साथ हैं, मेश्राम साहब, उन्हीं से बात कर लेता हूं कि सर मौसम कैसा रहेगा और ये ठंड का मौसम कैसा है?
अभी तो पूरे प्रदेश में मतलब शुष्क मौसम है और ठंडी की शुरुआत हो चुकी है, तो अभी जो टेम्परेचर्स है अब थोड़ा गिरना शुरू हो जाएगा। आगे के एक दो हफ्ते में देखेंगे तो टेम्परेचर में और गिरावट आने की संभावना है।
अरे सर ये बता दीजिए कि अगर ये टेम्परेचर की हम बात कर ले तो हम कितने दिन का टेम्परेचर लेके चल, साथ चलते हैं कि हमें आगे अनुमान रहे कि कितना टेम्परेचर गिर सकता है?
हाँ, अभी तो एक जैसे पाँच फाइव डेज का हम जनरली करते हैं, उसके आगे का फिर वो जैसे परिस्थिति बनेगी उसके बाद बता सकते हैं। फिलहाल जैसे फाइव डेज का टेम्परेचर हम बता सकते हैं आज के टेम्परेचर से जैसा है। अभी पूरे प्रदेश में करीबन थर्टी डिग्री टेम्परेचर मैक्सिमम चल रहा है, जो भी नॉर्मल से फिर भी माइनस टू माइनस थ्री चल रहा है और मिनिमम चल रहा है फोर्टीन डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास, जो भी माइनस में है। मतलब अभी होना चाहिए था सोलह सत्रह, जो चल रहा है चौदह करीबन।
बिल्कुल अगर देखा जाए तो अभी चौदह सोलह होना था, लेकिन अभी से ही अगर दो डिग्री के सेंटीग्रेड कम गिरा है तो कहीं ना कहीं मौसम वैज्ञानिक भी यही कह रहे हैं कि अभी मौसम में और गिर सकता है, यानी कि अभी से ही दो डिग्री की अगर गिरावट है तो आने वाला समय आप समझ सकते हैं कि ठंड और कैसा कपकपाता है। जी।
ठंड का क्या कुछ असर पड़ेगा किसानी पर, इसके अलावा आम जनजीवन पर?
बिल्कुल, मेरे साथ मौसम वैज्ञानिक ही हैं, उन्हीं से पूछ लेता हूं। सर, अभी अगर देखा जाए तो ठंड का असर अब किसानों को लेकर भी क्या सुविधा हो या किसान किस प्रकार से इसके असुविधा से बच सकते हैं, क्या असर पड़ेगा किसानों पर?
ठंडी में तो ज़्यादा जैसे फसल वसल से कोई ठंडी से उतना ज़्यादा मतलब नुकसान नहीं होता जैसे कि बारिश में होता है, तो उसमें ठंड से ज़्यादा प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ना ठंडी तो हर मदा रहती है, लेकिन फसल को कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा फसल के साथ।
मतलब कहीं ना कहीं किसान ठंड में नुकसानदायक नहीं है।
नहीं नहीं, नुकसान तो खुद मतलब ठंडी जैसे खुद बच सकते हैं, फसल को बचाने की ज़रूरत नहीं ज़्यादा।
बिल्कुल उदय, अगर देखा जाए तो किसानों को ठंड में फसल की चिंता करने की जरूरत नहीं, अपनी खुद की चिंता करने की जरूरत है, ये साफ मौसम वैज्ञानिकों का कहना है। लेकिन वहीं अगर देखा जाए तो मौसम जो ठंड अपने आप में कई लोगों को, जैसे बुजुर्ग होते हैं, बच्चे होते हैं, उनके लिए नुकसानदायक होती है। उसी प्रकार से अगर देखा जाए तो ठंड से हर आदमी को बचना चाहिए, क्योंकि कई सारी परेशानियां ये उत्पन्न कर देता है। ठंड का एक सात दिन बाद हर मौसम वैज्ञानिक का मौसम विभाग का यही कहना है कि सात दिन में वो अलर्ट जारी करते हैं कि कितना टेम्परेचर गिर सकता है और किस किस क्षेत्र में बढ़ सकता है। लेकिन अगर देखा जाए तो अभी अगर दो डिग्री टेम्परेचर पूरे मध्य प्रदेश में ही कम है तो आने वाला समय और गिर सकता है, तो इसको भी एक सावधानी पूर्वक लेना चाहिए। जी उदय।
जी संजय, अगर बात करें तो हम देख रहे हैं कि आने वाले वक्त में जैसे कि हमने दशहरा देखा, दिवाली देखी, उसके बाद हम ग्यारस का पर्व भी देखेंगे, तो कहीं ना कहीं पॉल्यूशन बढ़ता है, तो क्या इसके चलते भी आने वाले वक्त में और ठंड बढ़ेगी?
आ, मैं मैं साहब से ही पूछ लेता हूँ। मैं साहब, क्या अभी जैसे ठंड का असर तो बढ़ गया, अभी पॉल्यूशन जो बढ़ रहा है, अब आने वाले टाइम में अभी तो दिवाली निकली है, दशहरा निकल गया, अब आ, आ, वो, वो भी आने वाला है, तो उसके बाद पॉल्यूशन के कारण क्या ठंड का कोई असर पड़ता है क्या, बढ़ना या घटना कुछ होता है?
नहीं, पॉल्यूशन में तो वही ठंड जैसे स्मॉग सा आता है पूरा, तो उससे जो थोड़ी सी गर्मी बढ़ती है, उसमें ठंडी नहीं होती है। और ठंडी में वैसा भी थोड़ा थोड़ा कम ही रहता है ये पॉल्यूशन। लेकिन पॉल्यूशन तो अभी तो अपनी इधर एमपी में थोड़ा कमी है, पूरे गाँव खेड़ों में कमी होता है शहरों की अपेक्षा।
अच्छा,
लेकिन इसमें ज़्यादा ठंडी से पॉल्यूशन के ऊपर उतना ज़्यादा पड़ रहा है, लेकिन रिमार्केबल उतना नहीं कर सकते अपन।
सर, अगर अभी हम देखें, आप सात दिन का टेम्परेचर बता रहे हैं, तो सात दिन में मतलब मैक्सिमम और मिनिमम कितना हो सकता है?
सात दिन में अभी जैसे भोपाल का जैसे लिए अभी थर्टी डिग्री है, सात दिन में वही चल जाएगा करीबन और घट के ट्वेंटी एट के आसपास जा सकता है। अभी शार्प उतना नहीं बढ़ेगा, इसके बाद जैसे नवंबर हो गया फिर ज़्यादा टेम्परेचर में ज़्यादा गिरावट आएगी। अभी थोड़ा स्लोली है, फिर तेज रहेगी गिरावट।
मतलब नवंबर में हम कौन सी तारीख से मान सकते हैं ठंड का ज्यादा असर लोगों को आप
जी
ठंड सेकेंड वीक से फिर एकदम शुरू हो जाएगी नवंबर।
जी
बिल्कुल उदय, अगर देखा जाए तो आ, आने वाले दो तीन दिन बाद फिर 28 आएगा और उसके बाद नवंबर के सेकंड वीक में लोगों को फिर वही कोट और मफलर निकालने की जरूरत पड़ जाएगी। जी।
जी संजय, तो कह सकते हैं कि जिस तरह से मौसम वैज्ञानिकों ने कहा कि नवंबर के बाद जो है वो ठंड में लगातार बढ़ोतरी होगी। संजय, धन्यवाद आपको इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए।